हर जगह तकलीफों का बहुचार है एक बार मैत की दुनिया में घुसके देखो यह दुनिया कितना सांदार है तो स्वागत है आपका ग्यापन अकेडमी के इस जबर दस्त क्लास में और यह क्लास टिंथ का मैथमेटिक्स जो की बहुती सांदार होने वाला है और यह कोस्टन आपके एकजाम में मतलब बोड के एकजाम में डारेक्ट देखने को मिलेगा इतने सांदार तरीका से आपको समझाएंगे ना मतलब यहाँ पे सेट हो जाएगा दिल में उतर जाएगा इस कोस्टन को क्या करना है इसको देखिए पहले समझ लिजेगा दो तरीका से कोस्टन को हम लोग से तीन तरीका से साबित करते हैं पहले तो इसको बना के अगर यह आ जा रहा है तो भी सही है इसको बनाते जाओ, अगर ये आ रहा है, तो भी से, और नहीं, तो दोनों को बनाते चलो, और नीचे दोनों का answer अगर बरावर जाए, तो भी आपस में एक दूसरे के क्या है, बरावर है, यहाँ पे वही काम करना है, LHS और RHS दोनों को बनाना है, और नीचे वाला दोनों सेम यह इसको बनाईए अब मामनला यह उड़ता है कि कौन सा फर्मॉला तो बहुत सारा है तो आप裡面 कैसे आएगा कि यही फर्मॉला मुम तो बता दो नहीं आप तो आप तो बता देंगे हम कैसे सोच पैंगे तो सोचिएगा यहां पेर यह 10 भी 10 कोस में तो को तो यहाँ पर यह हो सकता है, यह भी sin cos में हो सकता है, देखिए, cos एक theta बराबर होता है, one but a sin theta, theta के जगा a है, minus है तो minus, एक को छोड़ दीजिए, इसको नहीं बदले हैं क्योंकि हमको sin और cos में इस छोड़ देना है, क्योंकि यह भी बदल सकता है, यह तो है ही, इतना तो आप कर सकते हैं, यहाँ देखिए, यहाँ पर क्या लिखा है, से को बदल सकते हैं, one but a cos theta होता है, और minus cos a छोड़ देजिए, बराबर, इसको अगर लिखना चाहते हैं, तो लिख देजिए, one but a ten theta बराबर होता है, sin theta a है, यही एक कमी है, दिमाग में थोड़ा सा, आप समझ जाएगा, कि a और theta थोड़ा बहुत गबड़ा जाता है, ठीक है, कोट होता है, cos a और sin a, इतना तो आप जरूर कर सकते हैं, अब यहाँ देखिए, इकर लिजिए बटा का जोड़, एक मान लिजिए, यहाँ भी एक मान लिजिए, यहाँ भी नीचे तो एक शिपा रहता है, जब बटा का जोड़ किजिएगा न, तो यहाँ हो जाएगा sin a, और यह हो जाएगा आपका 1 minus, यह हो जाएगा sin square a, कैसे आ गया, इसमें इसमें भाग दिए तो sin होगा, और sin में sin से तो sin square हो जाएगा, इन्टू, यह हो जाएगा आपका cos a, यह हो जाएगा आपका cos, sorry, यह हो जाएगा 1 minus cos square a, बटा का घटाओ कर लिजिएगा, और बड़ाबर 1 बटा इसका ले लिजिए lcm, जब इसका lcm लिजिएगा तो कितना होगा, इसका होगा sin a into cos a, चाहिए cos a into sin a, यही नहोगा, जब नीचे वाला का lcm लिजिए नहीं होता है, तो दोनों को गुणा करते हैं, इसमें इसमें भाग दिजिएगा, तो cos से cos खत्म, sin बचेगा, sin में sin से तो हो जाएगा, sin square a, वैसे ही इसमें भी किजिएगा, तो हो जाएगा cos square a, इतना तो आप कर सकते हैं, 1-sin square क्या होता है, होता है cos square a, अब बटा, यह होता है sin a, into, यह 1-cos क्या होता है, तो cos रहेगा, तो sin होता है, sin रहे तो cos होता, यहाँ पर हो जाएगा cos a, यहाँ cos 2-tho है, और यह 1-tho है, कड जाएगा, यहाँ sin है कितना 2-tho, और यहाँ 1-tho होता है, ठीक, यहाँ देखे, उपर नीचे यह उपर चला जाएगा, कहाँ चला जाएगा, यह उपर, यहाँ पर जब एक बटा में मानीगा, तो उपर, नीचे उपर, बीचे बीचे दोनों बीच वाला नीचे, तो यह चला जाएगा आपका उपर, sin A into cos A, cos A, जो बीच वाला नीचे आएगा, तो यह क्या बच रहा है, थोड़ा ध्यान से देखेगा, sin A square theta और cos A square theta 1 होता है न, तो 1 नीचे आएगा, तो यहाँ पर इसके जगा पर डारेक्ट हमें लोग क्या लिख सकते हैं, 1 लिख सकते हैं, और उपर बच्चा cos A, एक्ठो और एक्ठो बच्चा sin A, यही न बच्चा है, और यहाँ देखेए, उपर बच्चा यहाँ पर sin A और cos A, नीचे 1 नहीं लिखते हैं, नीचे क्या करते हैं 1, नहीं लिखते हैं, आप देखिए तो दोनों बराबर आया है, उल्टा लिखने से कोई मतलब नहीं होता है, कोई बस into में sign A, sign A, cos A, cos A, तो LHS बराबर RHS हो गया, LHS और LHS दोनों आपस में क्या हो गया, तिरकोड मिती का एक प्रेम कहानी, जो पूर्ण रूप से प्रेम कहानी complete हुआ, और end में वो मिली की नहीं मिली, अब इसके बारे में अगले lesson में हम लोग देखेंगे, ठीक है, तो इसको हम लोग मिटाते हैं, और थोड़ा सा अगला question हम लोग देखते हैं, अगले question, देखेंगे, अगला question में बहुत असान है, ठीक है, यह का रहा है कि इसको तीनों आपस में क्या दिया है, बराबर दिया है, क्या दिया हैं यहां पर बराबर दिया है, तो आप एक हम इसको बनाईए, हो सकता है कही टेन आजए, फिर इसको बनाई है हो सकता है कही 10 आजे अगर आगे है तो सब बराबर है तो यहाँ पे बनाना शुरू किजी यानि कि यह है 1 पॉलस 10 स्क्वाइर A और बट्टा 1 पॉलस कॉट स्क्वाइर A आप बताए कोई ऐसा फर्मूला है स्क्वाइर गूरूप में जिसमें 10 स्क्वाइर में आता हो और 1 भी आता है तो 1 पॉलस 10 मामला को सिट कर दो फर्मूला यादेना वही है सेक स्क्वाइर A हो जाता है 1 पॉलस 10 और बट्टा यह कॉट वाला हो जाता है cosic square A c o s a c cosic square A sec का formula होता है 1 बटा cos theta होता है न square है तो square डाल दो सिน A ऊपर नीछे ऊपर तो sine चला जाएगा ऊपर cos आजाएगा साइन बटा cos क्या होता है 10 होता है square है तो square यह आप कहो गया p ro l ch step हो गया LHS से और क्या आ गया? आर हैस अपका साभीत होगा, इसे वह रहा है, होगा ऐसे ही, सेम, टू सेम, यह भी बनेगा, इसको भी बना सकते हो, क्या होगा बहーबू, one plus ten a, और है यहाँ पर one minus quarter, minus दोनों जगा है, और इसका करदो whole square, इसको सल्व करना है और धीरे धीरे बनाते हैं यह ला देना है चलिए एक काम कीजिए यहां लिखते हैं हम लोग LHS से चलते हैं LHS left hand side से चलते हैं 1 minus 10 theta बराबर क्या होता है आपको पता है यहां देखिए 10 theta बराबर यहां पर हो जाएगा आपका sin A बटा cos A एक और तरीका से इसको चाहेंगे तो बना सकते हैं यह वाला question एक और तरीका से बन सकता है if you want अगर आप चाहते हैं तो ठीक है यहां देखिए 1 minus यह कितना हो जाएगा ट कॉट है न तो हो जाएगा cos theta बटा sin theta इतना हो सकता है यहां देखिए जब यह हो गया तो इसका क्या है whole square है अब एक मन के कर दिजिए बटा का जोड़ जब यह बटा का जोड़ किजिए गना तो हो जाएगा cos a उपर होगा cos a minus sin a ठीक और बटा इसको भी कीजिए गत हो जाएगा sin a और यह हो जाएगा sin a minus cos a इसका क्या है यह whole square है इतना तो आपकर सकते हैं अब प्रस्नल देखो इस सब का whole square है सब का power क्या है दो तो आप चाहेंगे जब सब का power है तो अब यह सब आपस में जगडा कर लेगा तो यह चाहेंगा कि हम भाई अपने लिए square अलग रखेंगे और यह हो जाएगा आपका cos a यह whole square वाला है और यह हो जाएगा sin square a अखिरकर हो गया कि नहीं अलग हो गया अब एक और आप काम कर सकते हैं इस से चाहेंगे तो काट सकते हैं लेकिन आपके दिमाग में आएगा सर यह दोनों सेम नहीं है तो कैसे कटेगा यह कट सकता है अब आगे कट ऐसे भी कट सकता है a square रहेगा तो plus और minus माइने नहीं रखता है लेकिन अगर आप नहीं मानेंगे तो एक काम हम यहाँ करते हैं a minus b के the whole square कर लेजिए a square plus b square minus 2ab यहीं न करेंगे उसके बास से यहाँ हो जाएगा आपका cos square a फिर यहाँ पे हो जाएगा वही a square वाल minus 2 sin a और cos a ठीक है अब बटा में हो जाएगा sin square a यहाँ देखिए तो फिर यहाँ देखिए sin square a कोस पर कितना होता है 1 minus 2 cos a into sin a और बटा यहाँ पे क्या है cos square a बटा यहाँ पे भी हो जाएगा 1 minus 2 sin a into cos a और बटा में यहाँ हो जाएगा sin square a यह दोनों सेम है यह खतम हो गया क्या है यह दोनों सेम है यह यहाँ पे आगे पीछे से मतलब नहीं होता है और उपर नीचे उपर चला जाएगा sin क्योंकि 4 गों टर्म है न तो sin चला जाता है नीचे वाला उपर तो sin square a और बीच वाला आ जाएगा नीचे तो cos square a और sin और cos मिला के क्या होता है 10 square a ठीक है तो यह भी आपका प्रूब हो गया इससे हम चल की यह ला दिए आर एच एस मिल गया यह भी प्रूब्ड हो गया तो इसका भी आप एसकी इन सौर्ट ले लिजे कुछ नहीं है बटा का जोड है सिर्व और कुछ नहीं है और फ्रेक्शन वाला एड है तो उमेद क अब का से और आपका अभी इसस्टी बाकी है बहुत मज़ा आने वाला है आपको यानि कि आप मैथ में 100 में 100 और इसस्टी में 80 का नंबर का जो आपका एक जाम तो 80 में 80 लाएंगे तो फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट नया टॉपी के साथ तब त है हिंदे